किसी नहीं बढ़ियां चीज़ है कि क्या बात है या मतलब कमाल की चीज़ है एटम की मैगनेटिक मोमेंट अलग होकी मॉलिकुल की मैगनेटिक मोमेंट अलग होकी दोनों निकालने का अलग अलग तरीका होगा ठीक है तो पहली बात मैगनेटिक मोमेंट आते हैं खुस होने की चाहते हैं तो महां बादिंग की बातिंगी ओनीज मॉलेक्यूल कंपयूंड आ तो वह पर जब यह हम लोग मेरेतिक मोमेन्स निकलने के बाते नितु स्टार्वसका यां भिद मॉलेक्ट्रोंने एपक्तर को समीजिकी बात आयों ऑन या फिर चलो मैं sodium से देखता हूँ sodium, sodium का होना चाहिए क्या? 1s2, sodium के 11 होता है ना तो होना चाहिए 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 अगर मैं sodium plus का देखूँ तो sodium plus में 10 electron होगे अगर मेरे को sodium plus का electronic confession लिखने का दिया तो तुम लोग sodium plus में 10 electron होगे वो तो number of electrons, proton और neutron कैसे निकालते वो सिखा चुका है शुरू में इसके बारे मत पूछना कोई तो number of electron 10 होगे तो इसका नहीं लिख देना ये गलत होता है पहले sodium plus का दे रहे तो पहले sodium का लिखना then sodium plus का लिखना बिखना sodium का लिखे अगर सौटकट में जाते हो तो बहुत जगा पे गलती आहोंगे बहुत जगा पे एक दो नहीं बहुत जगा पे गलती आहोंगे देखो अब इसका निकालना sodium plus का तो ये 10 होता है चाह कुछ भी होता है उससे मतलब यह प्लस का मतलब एक electron इसने दे दिया एक electron और निकालेंगे इस पूरे electronic आप dairy अधर निकालेंगे ? अंदर वाली orbit से कि बाहर वाले ? तो सबसे पहले जो electron निकलता है बाहरी electron को निकाले जाता है आउटरमसte electron निकलता है ने कहीं भी ? आउटरमसteorbit बाविट को नहीं है ये है सब्सक्राइब के सब्सक्राइब लोटन सब्सक्राइब 3s2 3p5 कि मेरे को अंदाज हो गया इसलिए वहीं पर जाके रुखता हूं तो उन्हों को भी दीरे दीरे अंदाज हो जाएगा तो वहीं पर जाके रुखोंगे जहां पर ज़रूरत है तो 3p5 हो जाएगा चलो क्लोरीन माइनस माइनस मात विए ले लिया तो कौन सा अर्बिट म जाएगा लास्ट वाले में की अंदर वाले में तो लास्ट वाले में कोई भी घटना है घटेगी बाहरी ओर्बिट को घटेगी अंदर वाले ओर्बिट पर कोई असर नहीं पड़ रहा है मतलब क्लोरीन माइनस की बात करें तो 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 हो जाएगा 5 था एक एलेक जैसे मैं बोलूं आर्गन निगेटिव होता नहीं है मैं ऐसे हाइपोथ्रेटिकली एक आइन लिगा हूँ इसका निकाल लें तो सुनना पहले हमने क्या लिखेंगे आर्गन का यह इसलिए बता रहा हूं क्योंकि तुम लोग सीखो थोड़ा सा चीज़े को क्योंकि एड़ हो भी सकता है यही सब चीज़े है थोड़ी सी लेवल को अप करता है और लोगों की दिमाग हिल लाती है और यार यह क्या पूछ दिया और इसमें होता कुछ नहीं है देखो तुम लोग खुदी बनावगों 1s2 आर्गन का होते है 18 18 मतलर यह 17 के लिए था तो 18 मतलर यह एक और और कर दो 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 is 18 हो गया अब बाते आते हैं कि आर्गन निगेटिव मिन्स आर्गन में एक एक एलेक्ट्रोन एड़ करने है अब पी में 6 एलेक्ट्रोन नहीं हो सकता है ना आउट्रमस्ट में 6 से जादे तो हो नहीं सकता है अब यहां पर लोगों की 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, एक एलेक्ट्रोन एड़ करना है तो अगले और्बिट में जाएंगे 3p के बाद 4s आता है तो 4s1 मतलब यह और्बिटल नहीं था पहले लेकिन एक एलेक्ट्रोन आने के वज़े से यह और्बिटल बना सबसे पहले में बात बता दो और्बिट सुरू मे होता नहीं है, एलेक्ट्रोन के घूमने के पाथ को ही और्बिट बोलते हैं, चिला चिला के दस बार बोला हूँ, एलेक्ट्रोन के घूमने को पाथ को और्बिट बोलते हैं, तो यह 4th और्बिट था नहीं, लेकिन जैसे ही एलेक्ट्रोन 4th और्बिट में घूमना शुरू कि यह उस पाथ को हम लोग 4th orbit बोलने लगे हैं क्योंकि अब 3rd में घूम नहीं सकता है वहां पे जल रही नहीं है 336 हो चुका है अब 3rd में घूम ही नहीं सकता है तो 4th में इसको जाना पड़ा है इसे 4th orbit की formation भी किया मैंने मैं चलो एक और में लिखता हूं आइरं 2 प्लस चलो डेका मैं पहले आइशा कि लिखाँंगाlier तो आइरन का 26 होता है चलो 26 से क्या लिखूंगा सुनो 4S2 20 हो गया मैं ने लिखूंगा पुरा मैं शुरू महीं बोला था 4S2 20 हो गया 3D6 26 हो गया 26 हो गया अगर आइरन 2 प्लस का लिखना है मिस्टो एलेक्ट्रों को रिमूव करना है तो कहां से रिमूव कर गया 3D से की 4S यह इस यह गुद्धा है ठीक है कुछ लोक लगता है कि यह बाहरी और भीट है क्योंकि लास्ट में लिखा हुआ है अरे थर्ड और बीट बाहरी होता है कि फॉर्थ और बाहरी होता है निकालना है ना कि फ्रड और बीट से इसको थोड़ा चा ध्यान लगना है इस रिमूव बाइच्टम पर मस्ट और बीट लिकना अलेक्तर ओं यह इस और बीट से दो निकालना है न दो निकालना है अगर मैं F e 3 plus की बाते करूं तीन एलेक्ट्रों निकालने इससे, सुना तीन एलेक्ट्रों निकालने, तो दो तो इससे निकल जाएगा, तो 4 is 0 हो जाएगा, एक इससे निकालना पड़ेगा, तो 3D 5, जितने निकालने पहले बाहरी खतम होगा, तब अंदर में आएंगे, सब्सक्राइगे, तब 3rd orbit को last मानेंगे और यहां से एक एलेक्ट्रों को remove करेंगे, हाँ, कुछ पूछ रहे तो बताओ, बोलो, ठीक है, तो यहां पर यह चीज़े थोड़ा सा दियान रखना, यह थे आयन के एलेक्ट्रों निकालने बची है, चोटा चोटा बचा है, अब तुम्हों को घर से निकालने के लिए मैं बताता हूँ, solve करना कल भी दिया था, पता नहीं, solve गिये की नहीं, तुम लोग ने, fluorine 2-, phosphorus, 3-, अगर निकालने हैं, तो हम लोग निकाल सकते है, copper plus, copper 2 plus, nickel, चिक है, यह सारे का देख लेना, अब इसके बाद से हम लोग छोटा से करेंगे, magnetic moment, क्योंकि यहीं से magnetic moment clear हो जाएगा, ठीक है, इसके बाद से हम लोग एक छोटे-चोटे दो rules है, poly exclusion और hoods rule, जो कि हम लोग ने use कर लिया है, उनके rule को, लेकिन उनके नाम नहीं लिए आभी तक, तो वो लोग बुरा मान जाएंगे, इससे पहले कि हम लोग उसके नाम से उनको पढ़ ले, उनको का rule हम लोग भर पूरी उसकर रहा है, लेकिन अभी तक उनके rule को पढ़ानी है, तो हम लोग जब पढ़ेंगे तो यह बहुत यह आसान rule हो जाएगा, तुम लोग के लिए, कि हाँ सर यह सब तो जानते ही है, यह घर से करना इसको, electronic inflation लिखने है, लिखेंगे समें, छोटा-छोटा दो चीजे है, लेकिन लिखेंगे, the force of attraction or repulsion that are exerted by, the force of attraction or repulsion that are exerted by, the electrons present in the atom, when present in magnetic field, when present in magnetic field is called magnetic moment, ठीक है, it is denoted by new, it is denoted by this sign, इसको new बोलते है, M-E-U, new, ठीक है, इसमें लिखेंगे, new is equal to, new is equal to under root, N into N plus 2, यह formula होता है, BM, यहां पर BM, यहां पर BM means bors magenton, bors, b-h-o-r-s, bors magenton, magnetic के लिए दिये थे, bors नहीं यह खोज किया ला, खोज किया किया ला, bors ने इस theory दिया ला, तो bors magenton के नाम से यह जाना जाता है, bors magenton, तब साइंटिस्ट का नाम बताने की जरूरती नहीं bors है, ठीक है, चलो, bors magenton यह हुए, इनका ना, अब इससे लात याती है, there are two type of magnetic character, sown by the atom, दो type के magnetic character atom के दोरा, sown किया जाएगा, यहाँ सुनना, यहाँ में दो बोल रहा हूँ, कुछ दिन के बाद, यह 5 होंगे, ठीक है, तो जब हो 12 में जाएंगे, solid state पढ़ेंगे, तो 5 तरह के magnetic characters, sown किया जाएंगे, metals के दोरा, ठीक ह लिखेंगे, paramagnetic, I think इसके बारे में थोड़ा से तुमनों जानते होगे, M-A-G-N-A-T-I-C, paramagnetic, इसमें लिखेंगे, paramagnetic में, the magnetic character sown by the presence of unpaired electron is called paramagnetic character, ठीक है, कुछ प्रोग्लम आरेगे, yes-no चलता है, ठीक है, paramagnetic character, here, इसमें देखेंगे, यह जो फोर्मुला लिखेंग इसके नीचे लिखना, N is equal to number of unpaired electron, number of unpaired electron, थोड़ा शूट गिया था, number of unpaired electron, यह N क्या है, number of unpaired electron, तो magnetic character, unpaired electron के जवारा, जो सोखिया जाए, उसको paramagnetic character कहते है, इसमें लिखना, here, N greater than 1, N greater than 0, not 1, 0 से greater होगा, इसके नीचे लिखेंगे, यह सब क्या है, अभी तुर It is weakly attracted in presence of magnetic field, मतलब इस तरह के, atoms को, अगर हम लोग magnetic field में रखते हैं, तो attractive सो करते हैं अपने अंदर, attractions होते हैं, ठीक है, It is weakly attracted in presence of magnetic field, examples देखें, तो देखना, iron 2+, iron, cobalt, etc, यह सब कैसे हैं, वो भी देखते हैं, अब थोड़ी देखते हैं, थोड़ी देखते हैं, प्रोब्लम आ रही है, तो यह examples paramagnetic कैसे होगा है, इसमें unpaired electron कहां आपको देख गया सरी, यह सारी questions तुम लोगे पाले में आ रही होगी, लेकिन इसको थोड़ी देर में deal करते हैं, थोड़ी सी theory, diamagnetic कर लिख लेते हैं, उसके बाद से हम लो बंफर इस पर opening करेंगे, कि कि इसकी magnetic character जादे होगी, कौन जादे attractive होगा, कौन जादे repulsive होगा, सारी चीज़े लिकरेंगे, diamagnetic करेंगे और लिखेंगे, the magnetic character shown by the paired electrons, means paired electron होने के वज़़ से जो magnetic character आएगा, उसको बोलेंगे, diamagnetic character, ठीक है, इसमें लिखेंगे, here, n is equal to 0, so mu is equal to 0, n का मतलब क्या है, n यहा जादे करेंगे, अन पेर्ड कितने होगा, इले, paired में, unpaired कहां से, जब हम बोली रहें कि paired है सारे, unpaired कितने है, 0, ठीक है, तो वही, unpaired 0 होगा, तो mu की value, n के जगा पर 0 पूट करोगे, तो mu की value 0 देगा, ठीक है, वो भी देखते है, आगे कैसे, ठीक है, example के लिखेंगे यहां पर लिखेंगे, यहां पर लिखेंगे, यहां वीक्ली, रिपल्सिट, इंपर्जेंस ऑफ मैगनेटिक, फील्ड, इक्जांपल साथ थोड़ा सा देखते है, शुनो, अगर मैं बोलू, निक्यल का, मैगनेटिक मोमेंट कितना, मैगनेटिक मोमेंट निकालते हैं, शुनना, यह पहरा, एक HOरफ करने है, पता चलड़ा जाएगा, बताया, 4s2 means 20 हो गया, 4s2 means 20 हो गया, 3d8 means 28 हो गया, अब अगर शुरू करें यहाँ पे, तो इसमें तो paired है, यह तो paired है, अन-paired बस यहीं पर दिख रहा है, means यहाँ पर d orbitals में एलेक्ट्रोन को fill up किया जा तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, means अन-paired यहाँ पर 2 बच गया है, n is equal to 2, means अन-paired electron is equal to 2, और जहाँ भी अन-paired electron बचे हो, उसको paramagnetic बोला जाएगा, means it is paramagnetic, अगर mu निकालने की बात है करो, तो under root 10 into n plus 2 formula है, n plus 2 bm, means 2 into 2 plus 2 under root में, means that is equal to root 8 bm, जो भी है, confirm, calculate करना होगा, तो ब्रोक को, अगर मैं यहाँ पर सुनो, iron 2 plus की बात यह करो, तो iron का पहले निकालेंगे configuration, देको configuration आना चेह, बिना configuration का magnetic moment में नहीं आओगा, पिशे रेक्चर configuration पहीं था, तो अगर iron का लिखता हूँ, 4S2, 3D6, QT, इसका 26 होता है, 26 मतलब, 4S2 मतलब 20, और 6 के लिए क्या लिखेंगे, 3D6, चिलला चिलला का पता है, official lecture में, अगर यहाँ पर F2 plus की बात है करो, तो दो electron निकालने हैं, तो इससे निकालोगे, यह भी official lecture में clear हो गया था, 3D6 means, D orbital has 6 electrons, 1, 2, 3, 4, 5, 6, means unpaid electron कितने हो है, 4, n is equal to 4, means here is unpaid electron, it is paramagnetic, mu is equal to what, 4 into 4 plus 2, BM, 6, 4, they are 24, means root 24 BM, ठीक है, mu की value यहाँ पर आजाती है, अगर मैं बात करो कि Fe2 plus, और कोबाल, निकल, में, जादे magnetic moment किसका है, arrange the following in increasing order of magnetic moment, इन दोनों में, इसका magnetic moment root 24, इसका magnetic moment root 8, means यह जादे है as compared to this, means जिसकी value of n जादे होगी, यहाँ पर note करेंक लिखेंगे इसके नीचे, the atom or ions that contain more number of unpaid electron, have, have greater magnetic moment, have greater magnetic moment, और जिसकी greater magnetic moment है, उसकी greater attraction होगी, जिसकी greater magnetic moment है, उसकी greater magnetic moment है, unfortunate force of interactions, यह रिपलस, जो भी हो, तो अगर N is paramagnetic, तो paramagnetic है मतलब attractive है, तो जिसकी जादे paramagnetic city, उसकी जादे attractive nature, तो आइरल 2 प्लस की एट्रक्टिव नेचर जादे होगी, यहाँ पे गर मैं इसको मिटा हूँ और मैं बोलू कि मैं एक दो और डायमेटिक का भी कैल्पूलेट करना चाहता हूँ जैसे जिंक का, तो चलो जिंक का क्या होता है, 30 अटॉमिक नंबर है, 4H2, 3D10, 4H2 मतलब 20 और 910, means, unpaid electron कितने हैं, 0, तो mu is equal to कितने हो जाएंगे, under root 0 into 0 plus 2, means 0 BM, means अगर unpaid electron 0, mu 0, अगर मैं आरगन की बोल लो, आरगन का होता है 18, सुनना, 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, यह हो जाएगा 18, अगर मैं आउटर मोस्त की बना होता, आउटर मोस्त यह है 3P, आउटर मोस्त की नहीं यह 3S और 3P दोनों बनाने पड़ेंगे, तो यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 हो गई है, means, n here is equal to 0, means, it is diamagnetic, unpaid electron जिसमें नहीं हो, वो diamagnetic unpaid जिसमें है, उसको parameter, अब paramagnetic है, तो किसका parameter जादे है, तो वो depend करेगा, जिसका unpaid electron जादे है, जिसका unpaid electron जादे है, जिसका unpaid electron जादे chromium, chromium की बाते कर लो, सुनना, chromium होता है, 4S, 1, 3D, 5, यह तुम लोग का exception case में था, बहुत बरवत आ चुका हो, तो 3 बरवत आ चुका हो, यह क्यों होता है, इसकी half field stability, इसलिए होता है, half field more stable क्यों है, इसके बार में भी चर्चा किया है, हम लोग ने, उसको भी देखना, ठी इसमें 1, 2, 3, 4, 5, means, and here is equal to 6 हो जाएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, means, mu is equal to what, under root 6 into 6 plus 2, अब इससे जादे नहीं हो सकता है, 6, 2, 8, आच्छा करता है, root 48, BM, अगर मैं में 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 25 होता है, 25 means, 4S2 means 20, बार बार चिल्ट बोर और 4S2 means 20, और 4S2 के बाद 3 ही आता है, 3D, 3D में 10 तक भर सकते हैं, मैं विकिन नियुक्त पांची एलेक्ट्रों है, तो 5, 3D 25 होगे, अगर यहाँ पे अनपेर रेक्ट्रों हो तो यहाँ पेर मैं बनाओं, 1, 2, 3, 4, 5, means, n is equal to 5, 1 पेर एलेक्ट्रों, तो mu is equal to root 5 into 5 plus 2, 5, 27, 35, root 35, BM, अगर मैं एक और बनाओं यहा कोबालट प्लस का, तो कोबालट का कितना होता है, सुनना कोबाल्ट का होता है सथません, 27 मतलत 4S20 और 3D seven 27, चलो, कोबालट प्लस की बनाओं, अब तो खोरा से जाद हो ग्या आगर तुम लोगो 4S20 मतलत 20 तो 3D में जितना भ़ना है 27 बनाओं तो साथ थीष बनाओं तो 25 बना तो यहां एक यह लह जाएगा यहां 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 and is equal to 4 means new is equal to under root 4 into 4 plus 2 means root 24 अगर प्रेट को को कर दो कि बाद हो जाएगा तुम्हारा यह मैगनीज मेंनेटिक मौमें और यह में सबसे जाएगा एक विए एक इन मैंनेटिक मौमें पूछे तो यही तरीका है पूछे तो तरीका अलग है उसके बारे में सोचना भी मतंब भी अभी तुम्हें इस फॉर्मूले से निकालने है उस फॉर्मूले से तो वहां पे गरबडी हो जाएगी तो इसको रेडियुकर कुछ के magnetic moment मैं निकालने के लिए बोलो तो दे देता हूँ जैसे एक साम्पो तो लो magnetic moment घर से बैठके निकालना जैसे zinc two plus copper plus nickel two plus magnes plus plus निकालो ठीक है sulfur minus या sulfur two minus इसके वाद से करें आरें त्री प्लस यह सब के निकालो जैके मैंने इडी मोमेंट घर से इसके बाद से मिलते हैं एक श्लास कोई भी दिखका तो सेयर करो